अस्सलामुअलैकुम। Aj main aapke liye banane ja rahi hoon korma. Aaj hum degi se degi chicken korma taiyar karne ja rahe hain. Ummid karti hoon aapko ye recipe bhi usi tareeke se pasand aayegi jis tareeke se aapne mere pehle ki korme ki recipes ko pasand kiya hai. Is recipe ko bhi usi tareeke se pasand karenge. Aaj hum purani Delhi style mein chicken korma taiyar karenge. Bahut mazedaar banta hai ye korma. To chaliye phir recipe start karte hain. Recipe shuru karne se pehle aapse chhoti si request hai, agar aapne abhi tak hamare channel ko subscribe nahi kiya to jaldi se लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही घंटी का बटन भी दबा दीजिए। और अगर आप हमें instagram पर या FACEBOOK पे फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए फिर देरी ना करते हुए जल्दी से कोरमे की recipe को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं चिकन korma बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हम एक पाव यानी 250 ग्राम घी ले रहे हैं। इसको हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। आप चाहें तो घी की जगह पर तेल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी से कोरमे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए यहाँ पर मैं घी शामिल करूँगी। अब हम घी को अच्छे से पिघला लेंगे, मेल्ट कर लेंगे। जब तक घी मेल्ट हो रहा है हम प्याज देख लेते हैं। यहाँ पर हमने 250 ग्राम प्याज ली है, उसको हमने इस तरीके से स्लाइसेस में कट कर लिया। जिस तरीके से हमने 250 ग्राम घी लिया है उतनी ही मिकदार में यहाँ पर हम प्याज लेंगे। घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब प्याज को हम इसके अंदर शामिल कर लेते हैं। अब प्याज को हमने कुछ नहीं करना, बस सिंपल इसको हमने फ्राई करना है। जैसे ही प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो हम इसको निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं प्याज का कलर बहुत अच्छा सा गोल्डन हो चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर हम अच्छे से इसको फैला लेंगे ताकि हमारे प्याज अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। यहाँ पर हमने 1 किलो चिकन लिया है। अब हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। अब हम इसे एक पतीले के अंदर ट्रांसफ़र कर रहे हैं। इसी के अंदर हमारी तमाम चिकन तैयार होगी। ये हमने तमाम चिकन इसके अंदर शामिल कर दी। अब इसके अंदर हम कुछ गरम मसाले शामिल करेंगे। 7 से 8 ग्रीन कार्डिमम यानी कि हरी इलायची है, 2 ब्लैक कार्डिमम यानी कि बड़ी इलायची है, 10 से 12 क्लोव्स यानी लौंग है, 20 से 25 ब्लैक पेपर्स यानी कि साबुत गोल मिर्च है और एक मीडियम साइज सिनेमन स्टिक यानी कि दालचीनी का टुकड़ा है। ये तमाम गरम मसाले हमने इसमें शामिल कर लिए। 2 tablespoon ginger garlic paste यानी कि अदरक लहसुन का, 2 tablespoon red chilli powder यानी कि लाल मिर्च पाउडर शामिल कर रहे हैं। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या बढ़ती कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर शामिल कर रहे हैं। हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी पाउडर शामिल कर रहे हैं। 1 टेबल स्पून सॉल्ट यानी नमक शामिल कर रहे हैं। नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या बढ़ती कर सकते हैं।
250 ग्राम यहाँ पर हम दही शामिल कर रहे हैं। 250 ग्राम ही हमने घी लिया था, 250 ग्राम ही हमने प्याज ली थी और 250 ग्राम ही यहाँ पर हम दही शामिल कर रहे हैं। क्वांटिटी आप याद रख लीजिएगा। अब हम थोड़ी सी यहाँ पर तली हुई प्याज शामिल कर रहे हैं, बाकी की हमने बचा ली वो हम लास्ट में शामिल करेंगे। दो से तीन चमचे यहाँ पर हमने प्याज के शामिल कर रहे हैं। अब इसके अंदर हम घी शामिल कर रहे हैं। ये वही घी है जिसमें हमने प्याज को फ्राई किया था, तला था। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम एक से डेढ़ घंटे के लिए इसी तरीके से मसाले मिला के रख देंगे ताकि चिकन में मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा सा आ जाए। इस तरीके से करने से हमारा चिकन कोरमा बहुत अच्छा तैयार होगा और तमाम मसाले उसमें अच्छे से जज्ब हो जाएंगे। अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप आधे घंटे भी रख सकते हैं इसको। ये हमने तमाम मसाले अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब हम इसे ढक के एक घंटे के लिए रख देंगे। एक घंटे के बाद हम चिकन कोरमा तैयार करेंगे। एक घंटा हो चुका है। अब हम इसे बनाने के लिए चलते हैं। अब हम इसे अच्छे से भुनाई करते हुए इसी तरीके से पकाएंगे। गैस को हमने मीडियम पे रखकर चमचा चलाते हुए इसको इस तरीके से भूनते हुए पकाना है। जैसे ही चिकन और दही पानी छोड़ देंगे तो हम इसको पकने के लिए रख देंगे। चिकन ने और दही ने अपना पानी छोड़ दिया है तो अब हम इसे इसी पानी के अंदर गलाएंगे। इसमें हम एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल शामिल नहीं करेंगे। इसी पानी में अच्छे से हमारा चिकन गल जाएगा। अब हम इसे 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे और गैस को हमने मीडियम टू लो पे रखना है, यानी कि हम मीडियम से थोड़ा कम रखेंगे और लो से थोड़ा ज़्यादा। इसी के अंदर हमारा चिकन अच्छे से गल जाएगा। जब तक हमारा चिकन गल रहा है हम दूसरा काम कर लेते हैं। यहाँ पर हमने 15 से 16 मखाने लिए हैं, इनको हम रोस्ट कर लेते हैं। 2 से 3 मिनट में यह अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको मुझे रोस्ट करते हुए 3 मिनट हुए हैं। ये हाथों से अच्छे से टूट रहे हैं, कितने क्रिस्पी हो चुके हैं ये। अब हम इसे उतार लेते हैं। इसको हम हाथों से इस तरीके से तोड़ तोड़ के पाउडर बना लेंगे। ये तमाम को हमने अच्छे से तोड़ लिया है, बहुत अच्छे से इसका पाउडर बन चुका है। यहाँ पर हमने 30 से 35 बादाम लिए हैं, उनको हम ग्राइंड कर लेंगे, एक पाउडर बना लेंगे। पाउडर बन चुका है, इसको हम शामिल कर लेते हैं। अब हमने कोरमे के अंदर खुशबू लाने के लिए कुछ गरम मसाले लिए हैं। एक छोटा टुकड़ा नटमग यानी कि जायफल का है और थोड़ी सी मेक यानी कि जवतरी है, एक ब्लैक कार्डमम यानी कि बड़ी इलायची है और 4 ग्रीन कार्डमम यानी कि हरी इलायची है। इसका हम अच्छे से पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर बन चुका है, इसको भी शामिल कर लेते हैं। अब इसके अंदर हम तली हुई प्याज शामिल कर रहे हैं। हाथों से हम इस तरीके से मसल मसल के तोड़ लेंगे। ये तमाम चीज़ें हमने शामिल कर दी। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जितने भी मसाले हैं हमारे ये हम लास्ट के अंदर शामिल करेंगे। इससे हमारा कोरमा दानेदार भी बनेगा और खुशबूदार भी बनेगा। अब इसको हम एक तरफ रखते हैं। चिकन को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं, इसको हम देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं चिकन बहुत अच्छे से गल चुका है। अब हम इसकी भुनाई करेंगे, क्योंकि अभी तक हमने चिकन को भूना नहीं है और भुने बगैर कोरमे का मज़ा नहीं आता, इसलिए हमने बहुत अच्छे से इसकी भुनाई करनी है। जितना भी इसका तमाम पानी है वो खुश्क कर लेना है।
हमने इसको इतने अच्छे से भूनना है कि इसका मसाला अच्छे से भून जाए और जो इसका ऑयल है वो सेपरेट हो जाए। इसको हमने बहुत अच्छे से भून लिया है, ये आप देख सकते हैं इसका मसाला अच्छे से भून चुका है और ऑयल भी इसका अलहदा हो चुका है। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी शामिल कर रहे हैं, तकरीबन एक गिलास के बराबर। अगर आप ग्रेवी ना रखना चाहें तो आप नहीं शामिल कीजिए। मुझे इसमें थोड़ी सी ग्रेवी रखनी है, शोरबा रखना है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर रही हूँ। अब इसके अंदर हम ये मिक्सचर शामिल कर रहे हैं जिस जिसमें बादाम, मखाने, जायफल जावित्री का पाउडर और तली हुई प्याज थी, वो हमने तमाम इसके अंदर शामिल कर दी। दो टेबल स्पून केवड़ा वाटर शामिल कर रहे हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे दम पे रख देते हैं तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए और गैस को हमने लो पे कर देना है। पाँच से छः मिनट के बाद इसको हम देखेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, इसको हम देख लेते हैं। इतना मज़ेदार सा हमारे ये दानेदार Korma तैयार हुआ है। इसकी ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है, मसाला इसका कितना अच्छा सा लग रहा है। बिल्कुल पुराने Delhi स्टाइल में हमने ये Korma तैयार किया है। उम्मीद करती हूँ आपको recipe ज़रूर पसंद आएगी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही घंटी का बटन है वो भी दबा दीजिए ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस फौरी मिल सके। और अगर आप हमें instagram पर या FACEBOOK पे फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इजाज़त दीजिए, बहुत बहुत दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।